ले बेटा 20 रुपे बड़े दिनों में महमान आये हैं इनके लिए 20 रुपे का पनीर लेकिन 20 रुपे का पनीर कुछ जादा नहीं हो जाएगा कोई वात नहीं बेटा जो बचे का फिरीज में रख देंगे भाई कंजूसी की भी हद होती है ठीक है अभी लेके आता हूँ मैं यार पिताजी तो बड़े काईयां और कंजूस किसम के आदमी हैं वो तो चाय में गिरी मक्की को भी चूस के फैक देते हैं फिराज कैसे उनकी जेब से 20 रुपे निकल गए चल मुझे क्या जाता हूँ दुगान पे भाईया ये 20 रुपे का पनीर दे दो और सुनो बढ़िया और अच्छी क्वाल्टी का देना एकदम ताजा पनीर अरे भाईया टेंशन मतला लो हमारा पनीर बहुत ही बढ़िया है खाओगे तो ऐसे लगेगा जैसे मक्खन खा रहे हूँ मक्खन जैसा लगेगा इसका मतलब पनीर से अच्छा मक्खन होता है फिर तो मुझे मक्खन ही लेना चाहिए पिता जी भी खुश हो जाएंगे मेरे 20 उर्पे देदो मैं मक्खन लूंगा जाके क्या आप आगला अधिमी था है हलो भाईया आपके पास मक्खन मिल जाएगा क्या हांजी मिल जाएगा हांजी 20 उर्पे का देदो ठीक है अभी ला रहा हूँ यह लो भी आपका मक्खन भाईया मक्खन ठीक तो है ताजा है ना खराब तो नहीं निकलेगा अरे यह कैसी बाते कर रहे हमारे मक्खन विल्कुल सहद जैसा है सहद जैसा है इसका मतलब मक्खन से अच्छा शहद होता है फिर तो मुझे शहद लेना चाहिए कि ताजी और खूस हो जाएंगे भाईया यह अपना मक्खन वापसी रख लो मुझे मेरे बीर सुरू पर देदो अरे भाईया क्या हो गया ने भाईया आप मेरे पैसे वापसी क्या मिल जगा शहद ठीक है दे दो लेकिन ध्यान रहे शहद बैठरीन क्वालिटी का होना चाहिए एकदम प्योर अरे पटा टैंक्शन मतले हमारे शहद में कोई मिलावट नी है एकदम पानी की तरह साफ है बिल्कुल साफ है पानी की तरह साफ है साफ पानी तो हमारे घर म नहीं मुझूद है तो मैं उसके लिए पैसे क्यों खर्च कर रहा हूं अंगल आप मेरे पैसे दे दें मैं साफ पानी अपने घर से ले लूँगा ओ नौ अरे बाइसाब कहा रहें गया तुम्हार लड़का दो घंटे हो गयार मुझे कुछ जरूरी काम से भी जाना है आता ही होगा बाइसाब मुझे टेंसे इस बात की इतना सारा पैसा लेके गया किसीने गिद्नैप तो नहीं कर लिया उसको दीस रुपे दे के बोल रहा कितना सारा पैसा दे दिया है यह आदमी तो मुझे निहायती कंजूस लग रहा है बेटा इतनी देर लगा के आया फिर भी खा ली आता है पनीर खाए है वो हुआ कुछ ऐसे पिता शिरी तो मैंने सोचा पाणी तो हमारे घर में है तो उसके लिए पैसा क्यों खर्च करना आप बोलें तो लिया तो मैमान के लिए वा वेटा वा तूने तो मेरे पैसे बचा दिये तू ही मेरे नाम रोशन करेगा लेकिन एक काम खराब करके आये हो तुम वो क्या पिता जी तुम बहुत चलना बड़ा होगा तुमने सारी चपल घिजदी होगी आप टेंशन के लेते होए पिताजी मैं भी आप ही का बेटा हूँ मैं चपल भी मेमान की ही पैन के गया था अरे मेमान कहा जा रहे हैं मैं कुछ और लेता हूं आपके लिए नराज क्यों रहे हैं